हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में थोड़ा सा यूनिक टॉपिक बताने जा रहा हूं, जो कि आपको जनरली कोई नहीं बताएगा, लेकिन हर एक ट्रेडर को ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। आज हम इस टॉपिक में बात करेंगे कि RANGE BOUND MOVE के बाद आपको क्या करना चाहिए, RANGE BOUND MOVE के बाद आप क्या करें। बहुत सारे लोग जो मार्केट में TRAP होते हैं, जो गलत ट्रेड लेते हैं, वो इसलिए लेते हैं क्योंकि उन्हें एक्चुअली पता नहीं होता है कि RANGE BOUND MOVE के बाद हमें करना क्या है। तो मैं आपको इस वीडियो में एकदम क्लियर कट बताने जा रहा हूं कि RANGE BOUND MOVE से भी आप काफ़ी हद तक मार्केट के डायरेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं उसके लिए आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना पड़ेगा। और उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि आगे हम जब भी कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। तो चलिए देखते हैं कि हम RANGE BOUND MOVE के बाद आए का मूव को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है देख सकते हैं, ये आपका JSW का डेली चार्ट है। आप इसको किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, लेकिन आवरली चार्ट से नीचे नहीं जाना है, क्योंकि आवरली चार्ट से अगर आप नीचे जाएंगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे फॉल्स सिग्नल्स मिलते हुए दिख जाएंगे। फिर आपका जो ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल होगा वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो मैच्योरिटी ऑफ कैंडल होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो यहाँ पे कोई भी स्ट्रेटजी अगर आप फॉर्म कर रहे हैं तो उसमें आप कोशिश कीजिए कि जितना से ज़्यादा मैच्योर कैंडल हो पाए उतना बेहतरीन रहेगा। यानी डेली चार्ट यहाँ पे आपके लिए सबसे आइडियल सिचुएशन रहता है, लेकिन आप यहाँ पे इसको 4 आवर चार्ट और आवरली चार्ट तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक RANGE BOUND MOVE आइडेंटिफाई करना है। अब RANGE BOUND MOVE हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, चलिए वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए यहाँ से क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया है, फिर आपका ऊपर से नीचे आना स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस रुका है, फिर छोटा सा ये यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग दिखाया, छोटा सा टाइम के लिए प्राइस ऊपर गया, किसी भी रीजन से हो सकता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबल चांस है कि शॉर्ट कवरिंग करना है। उसके बाद प्राइस आपका वापस से नीचे आया और ये जो छोटा सा सपोर्ट बना था उसको ब्रेक किया, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल। अब यहाँ पे जो भी गिरना था यही कैंडल गिर गया, इसके बाद थोड़ा बहुत और डाउनफॉल मूव दिखाया और यहाँ पे आपका लो फॉर्म कर गया। उसके बाद प्राइस आपका इसी रेंज के बीच में मूव करता रह गया लगभग आपका एक दो मंथ तक।
तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये हमारा यहाँ पे एक हाई बन गया और ये हमारा लो बन गया। अब प्राइस आपका इसी के बीच में मूव कर रहा है लगभग आपका पूरा जून और लगभग आपका जुलाई मंथ तक। जब हमने देखा कि दो मंथ तक ये आपका RANGE BOUND MOVE ही दिखा रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हमने इस रेंज को आइडेंटिफाई किया किस तरीके से, यहाँ पे हाई और लो मार्क करके। अब हम इस RANGE BOUND MOVE के अंदर आते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ हमें हिंट मिल रहा है या फिर जो RANGE BOUND MOVE भी दिखाया गया है किस तरह का RANGE BOUND MOVE है, यहाँ से हमें कोई इंडिकेशंस मिल रहा है नहीं मिल रहा है, आपको वो सबसे पहले आइडेंटिफाई करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक सबसे पहला हाई बना था, उसके बाद दूसरा हाई यहाँ पे बना था, फिर तीसरा हाई यहाँ बना था, मतलब सारा हाई लगभग एक बराबर ही बन रहा है। यहाँ पे कोई कुछ हमें इंफॉर्मेशन या फिर इंडिकेशंस नहीं मिल रहा है। तो हम लो को देखते हैं कि लो कहाँ कहाँ पे फॉर्म हो रहा है। आपका लो यहाँ पे फॉर्म हुआ, उसके बाद जो लो है वो यहाँ फॉर्म हुआ, उसके बाद तीसरा लो यहाँ पे फॉर्म हुआ। यानी जो भी लो फॉर्म हो रहा है वो प्रीवियस लो से ऊपर फॉर्म हो रहा है। That means तो यहाँ पे आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे भी लो बना है और यहाँ पे भी लो बना है। मतलब जब कभी भी आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा हो तो क्या मूव दिखाता है, ये हमें स्लाइटली अप ट्रेंड का हिंट देता है। क्योंकि अगर आप इन सारे लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करो तो एरो आपका किस तरफ दिखेगा, देख सकते हैं इस तरीके से आपका एरो ऊपर साइड की तरफ दिख रहा है। मतलब यहाँ पे हमें एक डायरेक्शन मिल गया कि यहाँ पे अगर हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा और इस रेंज को अगर ब्रेक करता है तो उसके बाद जो मोमेंटम होगा वो अप साइड की तरफ देखने को मिलेगा। यानी यहाँ पे हमें काफी हद तक आइडिया मिल गया कि इस RANGE BOUND MOVE के बाद हमें क्या देखने को मिलेगा, हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, ऊपर साइड की तरफ बिग मोमेंटम देखने को मिलेगा, नीचे साइड की तरफ मोमेंटम देखने के चांसेस कम है। लेकिन यहाँ पे हम ये क्या करेंगे, हम 100% श्योर नहीं हो जाएंगे कि अप साइड की तरफ ही ब्रेकआउट देगा। हमें यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबल चांस लग रहा है कि ब्रेकआउट ऊपर की तरफ देगा, लेकिन हम डाउनफॉल मूव यानी ब्रेकडाउन के लिए भी अपने आप को प्रिपेयर रखेंगे ताकि अगर बाई चांस ब्रेकडाउन आ जाए तो हमें शॉक ना लगे, हमें बिग नुकसान ना हो। तो यहाँ पे हम ब्रेकआउट के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। अब यहाँ पे हम इंतजार कर रहे हैं किसका, ब्रेकआउट का। और यहाँ पे एक चीज लिमिटेशंस है कि RANGE BOUND MOVE कब तक रहेगा ये पता कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है और ये कोई नहीं पता कर सकता। इसलिए आप इस चीज के पीछे मत भागिएगा कि RANGE BOUND MOVE कितना देर तक रहेगा ये हमें कहां से पता चल जाएगा, ये पता करना इम्पॉसिबल है। लिटरली अगर हम बात करें तो ये कोई नहीं बता सकता। लेकिन थोड़ा बहुत अगर बायर्स में कॉन्फिडेंस आता है या फिर हमें लगातार ग्रीन कैंडल देखने को मिलता है विथ स्ट्रॉन्ग बॉडी, तो हम मान के चल सकते हैं कि ब्रेकआउट देने वाला है। अगर स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनने लगता है विथ स्ट्रॉन्ग रेड बॉडी तो यहाँ पे हम सोच सकते हैं कि यहाँ पे ब्रेकडाउन आने वाला है। बस एक यही हिंट है, उसके अलावा ज्यादा कोई हिंट यहाँ पे मिलता नहीं है। तो इसके बाद देखिए यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनने लग गया और यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला।
अब जैसे ब्रेकआउट देखने को मिला, यहाँ पे आप चाहो तो एंट्री ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क होगा। हम यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क को कम करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे हम सेफ साइड की तरफ जाना चाहेंगे। इसके लिए क्या करेंगे, हम एक और कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करेंगे, यानी फॉलोअप यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, इसके लिए हम वेट करेंगे। उसके बाद हमें फॉलोअप बाइंग देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हुआ, यानी इसके ऊपर ओपन हुआ, नीचे जरूर गया लेकिन क्लोजिंग भी इसके ऊपर दिया, यानी इसके बाद भी बायर्स यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं, ये चीज हमें क्लियर कट पता चल गया। उसके बाद जैसे ही तीसरा कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ है, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ क्या करेंगे, एंट्री करेंगे। और यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो पहला स्विंग हाई है, फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा। दूसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो ये दूसरा है, ये मेरा सेकंड टारगेट प्राइस जिसको आसानी से हिट कर दिया। और इसके बाद आप थर्ड टारगेट प्राइस के लिए इस तरीके से जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप स्विंग हाई को अपना टारगेट के रूप में काउंट कर सकते हैं और ग्रेजुअली आप टारगेट प्राइस के लिए शिफ्ट हो सकते हैं, या नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि बेहतरीन ऑप्शंस रहता है। आप चाहो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ से डिराइव कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे हमें बायर्स में स्ट्रेंथ की कमी देखने को मिला, यहाँ पे आप निकल सकते हैं या थोड़ा बहुत गिरावट दिखाए तो इसके करीब भी आप यहाँ पे निकल सकते हो। तो मल्टीपल तरीका है प्रॉफिट बुक करने का, वो डिफरेंट चीज है। लेकिन यहाँ पे हमें किसके बेसिस पे आइडिया मिला कि RANGE BOUND MOVE के बाद हमें अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, वो यहाँ पे जो आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ था उसके बेसिस पे। तो RANGE BOUND MOVE में भी आपको कुछ ना कुछ हिंट आइडेंटिफाई करना है। अगर आप इस हिंट को पकड़ लेंगे, वो जो बताना चाह रहा है अगर आप उसको सही तरीके से समझ जाएंगे तो यहाँ पे आप मार्केट के डायरेक्शन को काफी हद तक फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला एग्जाम्पल था। अब हम यहाँ पे दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में और आसानी हो। अब यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे टेक महिंद्रा के डेली चार्ट पे आ गए। वापस से हम डेली चार्ट पे ही आए। आप यहाँ पे चाहो तो आवरली चार्ट तक जा सकते हो, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। अब यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर से नीचे गिरने लग गया, यहाँ पे लो बना है, फिर प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे आपका नीचे आते हुए एक और लो का फॉर्मेशन किया, फिर प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे आपका एक हाई बना दिया। अब जब हमने देखा ये जो आपका कंप्लीट हुआ था लगभग आपका मिड मार्च में कंप्लीट हुआ था, उसके बाद अप्रैल और मई, मई मंथ हम पूरा यहाँ पे ले लेते हैं। प्राइस आपका इसी रेंज के बीच में मूव करता रहा, यानी इस लोएस्ट पॉइंट को हमने ज्वाइन कर दिया और हाईएस्ट पॉइंट को यहाँ पे हमने काफी हद तक ज्वाइन कर दिया। अब प्राइस आपका इसी रेंज के बीच में मूव कर रहा है। रेंज थोड़ा सा बिग है लेकिन एक रेंज मार्केट पकड़े हुए इसी रेंज के बीच में मूव कर रहा है। अब इस रेंज के बीच में हम ज़्यादा कुछ ट्रेड नहीं लेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर आप थोड़ा बहुत भी ऊपर नीचे ट्रेड ले लेते हैं तो TRAP होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और नुकसान करने के भी चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए यहाँ पे हम थोड़ा सा सेफ्टी बरतेंगे। और सबसे पहले इस RANGE BOUND MOVE में हमें क्या कुछ इंडिकेशंस या फिर हिंट मिल रहा है नहीं मिल रहा है, उसको यहाँ पे हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पे हम लो को देख लेते हैं। आपका एक लो यहाँ पे बना, दूसरा लो इससे ऊपर बना है, तीसरा लो लेकिन इससे नीचे बन गया। तो that means यहाँ पे हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन नहीं हुआ है। एक चीज तो मेरा यहाँ पे क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हम क्या देखते हैं, आपका एक हाई यहाँ पे, दूसरा हाई स्लाइटली इससे ऊपर बना है, यानी यहाँ पे स्लाइटली हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। लेकिन फिर से जो तीसरा हाई बना है इस पैटर्न को भी काफी हद तक ब्रेक करके रख दिया, यानी यहाँ पे क्लियर कट आपका हायर हाई पैटर्न भी नहीं बना है। मतलब यहाँ पे हमें कोई भी क्लियर कट इंडिकेशंस नहीं मिला है अभी तक। और उसके बाद हमने क्या देखा है कि जो RANGE BOUND MOVE है वो आपका आगे भी कंटिन्यू है। तो यहाँ पे हम कुछ और फाइंड करते हैं, कुछ और बारीकी हम यहाँ पे फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप इस चार्ट को गौर से देखो, इस चार्ट के अंदर को देखो, यानी कैंडलस्टिक के आप अंदर झांक के देखो, तो आपको एक पैटर्न देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? सबसे पहले यहाँ पे आपका एक लो बना था, दूसरा लो यहाँ पे बना था, मतलब यहाँ पे जिसको आप बॉटम भी बोल सकते हैं, डबल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है। और उसके बाद हमें इस तरह का मूव देखने को मिला। देख सकते हैं यहाँ पे क्या हुआ है, डब्ल्यू पैटर्न या फिर आप डबल बॉटम का भी फॉर्मेशन कर सकते हो। और इसका नेक लाइन कहाँ पे, इसके नेक लाइन की बात करें तो यहाँ पे इसका क्लियर कट नेक लाइन हमें देखने को मिल रहा है। तो अगर ये डब्ल्यू पैटर्न बाहर बनता तो क्या करते, जैसे ही नेक लाइन को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलता है, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले लेते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री यहाँ पे लेना है, लेकिन ये आपका एक रेंज के अंदर है, इसलिए यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे, क्योंकि यहाँ पे फॉल्स ब्रेकआउट के भी चांसेस दिख रहे हैं। तो हमें जब भी एंट्री लेना होगा, इस लाइन के ऊपर जब प्राइस निकलेगा तभी हम एंट्री लेंगे, उससे पहले एंट्री नहीं लेंगे। तो यहाँ से हमें क्या हिंट मिला है कि यहाँ पे डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया और यहाँ पे जो ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है वो ऊपर साइड की तरफ देखने को मिल रहा है, यानी यहाँ पे पॉजिटिव मोमेंटम में हमें थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखा है। अब इस स्ट्रेंथ के बेसिस पे हो सकता है कि हमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाए, यानी अप साइड की तरफ मोमेंटम देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे भी हमें थोड़ा बहुत हिंट मिल गया है कि यहाँ पे जो मोमेंटम आएगा, ये जो रेंज ब्रेक होगा वो अपसाइड की तरफ ब्रेक होने के चांसेस ज्यादा है। तो इस तरीके से आपको छोटा-छोटा हिंट और इंडिकेशंस आइडेंटिफाई करना, कई बार आपको चार्ट के अंदर जाके देखना होगा तब पता चलेगा, बाहर से पता नहीं चलेगा। फिर यहाँ पे आपका ऊपर साइड की तरफ ये आपका क्लोजिंग दिया, यानी इसको ब्रेक करके ऊपर निकला। उसके बाद हम यहाँ पे कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करेंगे, कंफर्मेशन कैंडल वेट बन गया, हम एंट्री नहीं लेंगे। वापस से आपका ग्रीन बना, फिर हम एक और कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करेंगे, फिर आपका ग्रीन बन गया। जब हमने देखा है कि हम जो एंट्री लेंगे वो इस लेवल करीब एंट्री लेंगे, जो कि ब्रेकआउट पॉइंट से थोड़ा सा दूर हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे हम ब्रेकआउट पॉइंट से थोड़ा सा दूर चले गए, हम यहाँ पे अपने पोजीशंस को थोड़ा सा होल्ड करेंगे, यानी यहाँ पे हम अभी एंट्री नहीं लेंगे।
और वापस से थोड़ा सा हम वेट करेंगे। जब हमने वेट किया तो हमने क्या देखा कि यहाँ पे लगातार तीन रेड कैंडल का भी फॉर्मेशन हो गया। तो हमने जो डिसीजन लिया था थोड़ा सा वेट करने का, वो सही डिसीजन लिया था। अब यहाँ पे हम क्या कंक्लूजन पे आए कि वापस से प्राइस अगर आपका इसके करीब मिलेगा तभी यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, अदरवाइज ये जो ब्रेकआउट दिखाया है इसको हम अवॉइड कर देंगे। तो देखिए वापस से हमें मौका दिया यहाँ पे एंट्री करने का, यहाँ पे हम जबरदस्त एंट्री ले सकते हैं और फिर हम अपना एसएल इसके करीब यहाँ पे हम अपना रख सकते हैं और हम अपसाइड मूव के लिए जा सकते हैं। यानी पहला टारगेट प्राइस ये होगा जिसको आसानी से हिट कर दिया। दोबारा इसके करीब आया और इसको क्या किया है, आपका एज अ सपोर्ट लेवल बनाया। सबसे पहले क्या था, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल था, बार बार इसको टच करके प्राइस ब्रेक करके ऊपर नहीं जा पा रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या किया, ब्रेक करके ऊपर निकल गया, तो ये रेजिस्टेंस आपका सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ पे आ रहा और इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा, तो जैसे ही सपोर्ट लेवल रिस्पेक्ट हो रहा मतलब यहाँ पे प्राइस के नीचे जाने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो यहाँ पे अब वापस से बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और अब जो हमारा टारगेट प्राइस होगा ये होगा। तो इस तरीके से हम दो टारगेट प्राइस यानी दो प्रॉफिट बुकिंग आसानी से बना सकते हैं। पहला यहाँ पे एंट्री करके, दूसरा यहाँ पे एंट्री करके। और ये जो मेरा एंट्री होगा ये काफी सेफ एंट्री होगा जहां पे रिस्क काफी कम है। देख सकते हैं स्टॉप लॉस काफी छोटा सा है और टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा काफी बिग है। दोनों में देख सकते हैं स्टॉप लॉस आपका सेम होगा लेकिन टारगेट प्राइस काफी बिग है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे RANGE BOUND MOVE के बाद किस तरफ ब्रेकआउट होगा या फिर हमें ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा वो आप काफी हद तक आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि हम इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपके लिए लाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।